आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, so now we have question that the reaction is spontaneous if the cell potential is. तो यहाँ हमसे बोला गया है कि रिएक्शन स्पॉन्टेनियस कब होगी, इसके लिए सेल पोटेंशियल की जो वैल्यू है वो किस तरीके की होगी, नेगेटिव, जीरो, पॉजिटिव और इनफाइनाइट, वो हमें बताना है। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं गिब्स इक्वेशन। गिब्स इक्वेशन के अकॉर्डिंग क्या होता है, delta G is equal to minus N F minus N F E naught, यही होता है। ओके, तो यहाँ से हमसे बोला गया है कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन की बात करनी है। ओके, सो हम जानते हैं कि for spontaneous, for spontaneous reaction हमारे पास जो डेल्टा जी है वो कैसा होना चाहिए, नेगेटिव, राइट, ये नेगेटिव होना चाहिए। ओके, अब अगर हम इस इक्वेशन में वेरिएबल्स की बात करें तो n कैसा है, n एक नंबर है, ओके नंबर है, सो ये कैसा होगा, हमेशा पॉजिटिव होगा। F क्या है, फैराडे, सो ये भी कैसा है, हमेशा पॉजिटिव है, क्योंकि इसकी वैल्यू कैसी है, nine six five double zero, एक कांस्टेंट है। ओके, तो अब हमारे पास क्या बचा, E। सो E कैसा होना चाहिए अभी, E हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर सपोज अज्यूम, हम अज्यूम करते हैं कि E हमारा कैसा है, नेगेटिव है, तो उस कंडीशन में हमारी इक्वेशन किस तरीके की हो जाएगी, delta G is equal to minus N F minus E, right. तो हमारे पास किस तरीके की इक्वेशन आ जाएगी, N F E delta G. तो अभी हमारे पास जो डेल्टा जी की वैल्यू है वो कैसी हो गई, पॉजिटिव, पर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के लिए डेल्टा जी की वैल्यू कैसी होना चाहिए, नेगेटिव, पॉजिटिव नहीं होनी चाहिए। सो इस यहाँ से हम देख सकते हैं कि ई की वैल्यू कैसी होनी चाहिए, पॉज-, पॉजिटिव होनी चाहिए, नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब ई की वैल्यू पॉजिटिव होगी तो हमारे पास डेल्टा जी की वैल्यू कैसी आएगी, नेगेटिव। ओके, सो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि हमारी सेल पोटेंशियल कैसी होनी चाहिए, हमेशा positive. So the right answer. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।